Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का Part-10 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी है तो उसे आप ईजीली हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है मॉरली बैड और एविल, मतलब ऐसी चीज़ जो कि नैतिक रूप से सही नहीं है, नैतिक रूप से भ्रष्ट है, चरित्र भ्रष्ट है, इसे क्या कहेंगे? ऑप्शंस देखते हैं। Option A is diatribe. Diatribe का मतलब है वर्बली किसी पे अटैक करना, bitter and violent attack in words और राइटिंग, मतलब किसी की कटु निंदा करना, खराब शब्द कहना। Option B is destitution. Destitution का मतलब है lacking basic necessities of life, मतलब अभावग्रस्तता, जो बेसिक नीड्स होती हैं लाइफ की वो भी पूरी ना हो, उसे बोलते हैं destitution. Option C is depraved. Depraved का मतलब है ऐसा व्यक्ति जिसका चरित्र भ्रष्ट है, जो मॉरली बैड है, उसे बोलते हैं depraved. And option D is demagogue. Demagogue का मतलब है ऐसा political leader who delivers sentimental speeches, मतलब ऐसा राजनीतिक नेता जो कि जन उत्तेजक भाषण देता हो, स्पीच देता हो, उसे बोलते हैं डेमागॉग। तो यहाँ पे हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जाने और सभी वर्ड्स के मीनिंग जानने के बाद हमें पता चला कि ये जो हमारा मॉरली बैड और एविल है इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा ऑप्शन सी डिप्रेव्ड, क्योंकि इसका मतलब होता है चरित्र भ्रष्ट। होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर हैं। तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है a person sent on a mission, ऐसा व्यक्ति जिसको मिशन पे भेजा गया हो और यूजुअली ये कोई ऑफिशियल मिशन होता है, इसे क्या कहेंगे? ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is epicure. Epicure का मतलब है ऐसा व्यक्ति जो कि खाने का बहुत ज़्यादा शौकीन हो। Option B is epilogue. Epilogue मतलब नाटक के बाद का भाषण। Option C is emeritus. Emeritus मतलब, uh, one who is honourably discharged from service, मतलब ऐसा व्यक्ति जिसको ससम्मान सेवा मुक्त किया गया हो, उसे बोलते हैं emeritus. Option D is emissary. Emissary मतलब गुप्तचर, जासूस जिसे कोई ऑफिशियल मिशन पे भेजा गया हो। तो सभी वर्ड्स के मीनिंग हमने जाने और यहाँ पे ये जो है हमारा a person sent on a mission, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी एमिसरी। होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हैं। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है animals of a certain region, मतलब एक सर्टेन रीजन के, एक पर्टिकुलर रीजन के एनिमल्स को क्या कहेंगे, मतलब जो भी वहाँ पे प्राणी मिलते हैं उन सभी को क्या कहेंगे। ऑप्शंस देखते हैं। Option A is fastidious. Fastidious का मतलब है one who is hard to please, मतलब ऐसा इंसान जिसे मनाना बहुत मुश्किल हो, जो बहुत ज़्यादा नखरेबाज हो। Option B is fiasco. Fiasco मतलब कंप्लीट फेलियर, पूर्ण असफलता। Option C is flora. Flora मतलब एक पर्टिकुलर रीजन की जो प्लांट्स होते हैं, जो वेजिटेशन होती है, उसे बोलते हैं flora. And option D is fauna. Fauna मतलब animals of a certain region, प्राणी जात। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी फोना, मतलब animals of a certain region, एक सर्टेन रीजन, एक पर्टिकुलर रीजन के जो भी प्राणी होते हैं, जो भी जीव जंतु होते हैं, उन्हें बोलते हैं हम फौना। होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर होंगे। तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा a substance that kills germs, मतलब ऐसी कोई चीज़, ऐसा कोई सब्सटेंस या केमिकल जो कि जीवाणु को मार देता हो, उसे क्या कहेंगे। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is glutton. Glutton मतलब one who eats too much, पेटू, जो बहुत ज़्यादा खाता हो। Option B is gobble. Gobble मतलब लालची की तरह खाना, ईट फास्ट एंड ग्रीडिली, मतलब ऐसे खाना, इतनी स्पीड में खाना और लालचियों की तरह जैसे पहले कभी वो चीज़ नहीं खाई थी। Option C is germicide. Germicide मतलब जीवाणुनाशक, ऐसा सब्सटेंस या केमिकल जो कि जर्म्स को किल करता हो। Option D is fluke. Fluke मतलब स्ट्रोक ऑफ गुड लक, आकस्मिक सफलता मिल जाए उसी को बोलते हैं फ्लूक। तो यहाँ पे सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जाने और यहाँ पे ये जो हमारा क्वेश्चन है सब्सटेंस दैट किल्स जर्म्स, इसका सही वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हो जाएगा ऑप्शन सी जर्मिसाइड, मतलब ऐसा सब्सटेंस या केमिकल जो कि जर्म्स को किल करता है, जीवाणुनाशक। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है plead to obtain a favour to save someone else, मतलब किसी से सिफारिश करना, इसे क्या कहेंगे। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is introspection. Introspection मतलब आत्मनिरीक्षण। Option B is intercede. Intercede मतलब सिफारिश करना। Option C is intrigue. Intrigue मतलब साजिश करना। And option D is insurrection. Insurrection मतलब बगावत करना, किसी के खिलाफ कुछ बगावत कर देना, इसे बोलते हैं इंसरेक्शन। तो यहाँ पे सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जाने और यहाँ पे ये जो हमारा क्वेश्चन है plead to obtain a favour to save someone else, मतलब किसी से सिफारिश करना, इसका सही वन वर्ड सब्सटीट्यूशन होगा ऑप्शन बी इंटरसीड, क्योंकि इंटरसीड का मतलब है सिफारिश करना। होप आपको सभी वर्ड्स के मीनिंग क्लियर है।
तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए और हमने जाना कि इनका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या हो जाएगा। आई होप आप सभी को ये सारी ही चीज़ें क्लियर होंगी इस वीडियो में जो भी हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ और जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं उन सभी के साथ। अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.